पशुओं का जिक्र, पशुओं की फिक्र, पशुपालन विकास मंच यूट्यूब चैनल पर अजय बंदरोली की तरफ से सारे भाई राम राम भाई। आज पहुंच गए गांव ढाणा खुर्द में। पवन भाई के पास में बहुत बढ़िया पशुधन तैयार है, बहुत अच्छी सेहत की झोटी, प्योर मुर्रा नस्ल की झोटी तैयार है, उसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। बार बार स्वागत है पशुपालन विकास मंच यूट्यूब चैनल पर पवन भाई का। बोले राजा होकर रही इतना ना घनी सताया करते, पर तरिया और परधन पर ना नीत डगाया करते, मैं मोरी की ईट चौबारा नहीं चढ़ाया करते, वैद रसोईया दासी तना बैर लगाया करते, लक्ष्मी चंद शरण सतगुरु की लच्चा तो डरना से, हर कमरे महल बने रहो तुमने हमने क्या करना से। पवन भाई राम राम।
राम राम भाई साहब।
और ठीक हो जी भाई साहब?
जमा बढ़िया भाई साहब।
पवन भाई अपने पास कितने पशु हैं फिलहाल?
फिलहाल भाई एक भैंस है, एक इसकी कटड़ी और एक कटड़ा है।
और लगभग इतने पशु रहे दूध के लिए रखते हो घर के लिए, या भाई अपना सेल परचेज या दूध का काम है जी?
नहीं, दूध दाद का कोई काम नहीं, शौक के लिए अपना मतलब पशु पालते हैं और साथ साथ में अपनी घर की रिक्वायरमेंट भी पूरी होती रहे हैं और एक शौक है जी अच्छा पशु पालने के लिए।
अपना बढ़िया पशु, अपना जो ये क्षेत्र है, ये एरिया है, इसकी एक अलग पहचान है।
जी जी। जी जी।
अगर मुर्रा नस्ल की बात करें तो पूरे हरियाणा में नहीं पूरी दुनिया में अपना, चाहे जींद की बात हो, नरवाना और हांसी का जो एरिया है, इसकी जो गिनती है मुर्रा नस्ल की बात हो।
जी। हम्म हम्म। जी जी बिल्कुल।
क्या काम करते हो पवन भाई?
भाई साहब काम तो मैं है ना दवाइयों का करता हूँ, मार्केटिंग लाइन है जी अपनी, और साथ में अपने पशुओं का भी काम करते हैं जी।
अच्छा जी। अब जो अपने पास में झोटी, इसकी पूरी जानकारी दो जी। जैसा आपने बताया भाई बढ़िया पशुधन रखने का हमारा शौक है, या सामने जो झोटी इसके बारे में बताओ जी। बढ़िया सजा धजा रखा है आपने इसको, और भाई साफ सफाई का विशेष ध्यान है और वैसी सेहत है। देख लो भाई भैंस की अपना जो पूछड़ भी है ना इस तरह की है, जैसे स्मूथनिंग करवा लेते हैं, एक एक बाल अलग से दिखाई दे रहा है, प्योर जेड ब्लैक झोटी है। बताओ जी इसके बारे में, कौन सा ब्याह था इसका?
इसका अभी ये दूसरा ब्यात है जी, पहले ब्यात की वो कटड़ी है जी, वो एम उनतीस से प्रेग्नेंट थी तो एम उनतीस की बच्ची वो है, और इस बार इसने कटड़ा दिया जी।
हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा जी।
और अभी तीस तारीख का ही मान के चलो इसकी काविंग हुई है, आज पच्चीस दिन हो गए हैं। और जो ये बच्चा है ये भी अपना बी एम तीन सौ सतहत्तर का है जी।
हाँ जी, अपना सीमन की तकरीबन सभी की नॉलेज है भाई, कौन सा सीमन बेस्ट रहता है, क्योंकि अपना दवाइयों का जो काम है जी, हर एक नॉलेज इस बारे में कि अच्छा पशु तैयार करना तो उसके लिए क्या प्लान होना चाहिए।
जी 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 जी।
तो भाई साहब ये मैसेज तो एक बार आप दर्शकों ने भी दो, अगर अच्छा आप अपने पशु से दूध चाहते हैं, एक अच्छी नस्ल चाहते हैं, तो किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए?
देखो भाई साहब, सबसे पहले देखो दो तरह के होते हैं, एक तो पशु पालना और एक पशु बांधना। बांध तो कोई भी लेगा, लेकिन पालना जो होता है ना उसके लिए कुछ बेसिक नॉलेज होनी ज़रूरी है। यदि हमने अच्छी नस्ल की यदि हमने बच्चे लेने हैं ना तो डेफिनेटली हमें अच्छा सीमन पशु को रखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा सीमन रखेंगे तो उसके अच्छे रिजल्ट आएंगे और अच्छा दूध हम पशु का मान के चलो एक अच्छी मिल्क लाइन है ना अपने घर में हम रख सकते हैं, ठीक है। और दूसरा रख रखाव तो क्या जी, रख रखाव तो बेसिक सी वही चीज़ें हैं। हमारा वो बोलते हैं ना कि खानदानी पैसे हैं जी, ये तो एक किसान के, ठीक है ना। आ, पशु आज से थोड़े पालते आ रहे हैं, सदियों से पशु पालते आ रहे हैं, बस थोड़ा सा क्या है कि समय के अनुसार हल्का हल्का चेंजमेंट ज़रूरी है।
तो पवन भाई ये अपनी घर की ब्रीड है या आपने खरीदी थी कहीं से?
ये भाई साहब अपनी घर की ब्रीड है और इसकी मदर है ना उसको भाई साहब लेके आए थे। और ये जो है, अ, इसकी मदर का जो रिकॉर्ड है दूध का वो 19 लीटर उसकी मदर ने दूध अपने यहाँ पर दिया है। और ये जो बच्ची है उसकी, इसका इस लास्ट जो लैक्टेशन है उसके अंदर 20 लीटर इसने अपने यहाँ पर दूध निकाला है जो नॉर्मल डाइट के अंदर।
अच्छा जी।
और आज की बात करूँ तो आज ये 25 दिन की ब्याई हो चुकी है और आज एट प्रेजेंट इसका 22 लीटर जो दूध है ना वो अभी तैयार है। और अभी मान के चलो कोशिश है कि थोड़ा सा और इंक्रीज करे मिल्क के अंदर।
हाँ जी, आगे और भी लगभग तेईस लीटर के आसपास में जरूर दूध दे।
हाँ जी,
अब वही दूसरा ब्याह था इसका, सेकंड लैक्टेशन है और लगभग पच्चीस छब्बीस दिन की ब्याई हो चुकी है जी।
सेकंड जी जी 25-26 दिन की ब्याई है।
और कौन से सीमन से प्रेग्नेंट थी आपने बताई जो ये बच्चा है इसका?
ये जो अभी जो बच्चा है जो नीचे कट्टा आया है ये बी एम तीन सौ सतहत्तर का है जी।
हाँ जी, पहले जो अपना एम उनतीस से
एम उनतीस की वो कटड़ी है जो लास्ट ब्यांत की जो उधर सामने नजर आ रही है।
खारकी ने कितना दूध दिया था एक बार जरूर बताएंगे।
खारकी ने इसने 20 लीटर अपने यहाँ पर नॉर्मल डाइट पे दे रखा है भाई साहब जी।
नॉर्मल डाइट पे बीस लीटर दूध दे रखा है। और भाई बहुत ही शानदार जो पशुधन है भाई, रिंग सिंग आप देख सकते हैं और भाई सेहत बहुत बढ़िया है।
जी।
पशुपालक साथियों, पशुओं में ब्याने के बाद जेर गिराने व मैले से चलाने के लिए,
सर्वोत्तम दवाई यूट्रामैक्स।
जेर गिराने के लिए ढाई सौ एम एल हर दो घंटे में और गर्भाशय की सफाई मैले से चलाने के लिए सौ एम एल दस दिन तक।
अच्छा, इसकी जो माँ थी वो भी आपके पास में थी, अपने घर की ब्रीड है। तो ये कौन से बुल की बेटी है?
ये अपने हॉस्पिटल से है ना, अ, सिमन नंबर क्या है? पी सी सात सौ बीस उसका।
अच्छा जी, हाँ, क्योंकि संदीप भाई भी अपना क्षेत्र में भाई सीमन की हर एक सीमन की नॉलेज है भाई, अच्छा सीमन यूज करने के लिए पशुपालक भाइयों को भी सलाह देते रहते हैं।
जी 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 पू-,
तो अपना
जी सीमन के बारे में पूरी बारीकली हमें नॉलेज है जी।
अच्छा जी, तो इसमें फीड में जैसे आप कह रहे हैं आगे और अच्छा ज़्यादा दूध देगी, तो क्या डाइट प्लान रहता है भाई साहब?
हाँ डाइट प्लान तो जी अभी तो हम तो एक्स्ट्रा तो कोई चीज़ें नहीं डाल रहे हैं, बस जो अपना बिनौला है, खड़ है और जो गेहूं है, दाना है। इसके अलावा जो चीज़ है कि ये ऑफिड ना हो तो लिवर Tonic, कैल्शियम वगैरह है ना, ये चीज़ हम इसको दे रहे हैं।
अच्छा जी।
जी।
वैसे एक अपना जो रेगुलर रेगुलर जो आप डालते हैं उसके बारे में बताओ जी कि आपके पास और भी कोई पशु आता है तो भाई हमें जो कंटिन्यू लगातार जो देते हैं फीड में उसके बारे में बताओ जी।
जी। जी जी। जी। देखो जी, नॉर्मली जो हमारी डाइट है ना वो तो यही है जी, बिनोला हम डालते हैं और गेहूं का दलिया।
हाँ जी। अच्छा जी।
इसके अलावा यदि पशु के अंदर कोई भी दिक्कत नज़र आती है, जैसे कम चरना हो गया, तो वहाँ पर हम उसको लिवर Tonic ऐड कराते हैं। और जो काविंग टाइम है तो उसके अंदर कंटिन्यूसली उसकी कैल्शियम स्टार्ट करते हैं। ड्राई पीरियड में फिर उसका मिना मिसर कंटिन्यूसली रहता है।
जो मिनरल मिक्सचर है अपना जो खनिज मिश्रण है उसकी आज के समय में जो है डॉक्टर साहब भी बहुत ज़्यादा सलाह देते हैं कि पशु के लिए बहुत ज़रूरी है खनिज मिश्रण।
जी। जी। बिल्कुल ज़रूरी है भाई साहब, क्योंकि मिन्ना मिसर के बगैर तो आज है ना पशुधन कम होने का सबसे बड़ा रीज़न क्या है, यही रीज़न है कि गांव के अंदर से ना पशुधन कम होता जा रहा है। क्यों हो रहा है? किसी का थन चला गया जी, कि कोई पशु प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहा है टाइम पे, ठीक है। ये सारी कमियां कहाँ से, मिनरल डेफिशिएंसी की वजह से हो रही है। और जी वो पूरा पोषण नहीं मिल पाता।
हाँ, पूरा पोषण नहीं मिल पाता उनको।
और उसका रीज़न ये है कि आज खेतों के अंदर है ना यूरिया पेस्टिसाइड का जो भरमार इतनी ज़्यादा हो रखी है, तो उस वजह से जो है ना पशु को जो चारे के अंदर न्यूट्रिशन मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते, इसलिए हमें एक्स्ट्रा अपनी तरफ से देने पड़ेंगे। बिल्कुल दे रही है।
भाई कोई भी भाई अगर आस पड़ोस में देखना चाहे तो मिल्किंग करके आप देख सकते हैं आके।
हाँ बिल्कुल, मैं तो ये कहूँगा अजय जी कि जब हम इसकी रिकॉर्डिंग भी करवाएंगे, आपसे लाइव करवाएंगे इसकी रिकॉर्डिंग।
बिल्कुल जी।
आ, हमारी कोशिश है कि ये सवा महीने तक की जैसे भी रेडी हो जाएगा ना इसका पूरा, हमें लगेगा कि भाई इसका अभी फुल एंड फाइनल अभी रेडी हो गया दूध, तो आपसे हम रिकॉर्डिंग करवाएंगे इसकी।
जी जी। तब इसकी रिकॉर्डिंग। तो इसका सेल करने का मन है घर पे रखोगे पवन भाई?
नहीं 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 भाई साहब, सेल का तो एक परसेंट भी कोई मन नहीं है, क्योंकि अच्छी अच्छी चीज़ें बार बार नजर।
क्योंकि आपने बताई थी भाई इसकी माँ ने तीन कट्टे दिए और फिर ये दी थी तो बहुत लाड़ चाव से पाली है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और जो ये बच्ची आ रही है, ये आज इसकी जो एज की मैं बात करूं तो एक साल तीसरा महीना भी इसको चल रहा है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी, ये अपना खार की ब्यात की है उसकी जो है अपनी ये कट्टियाँ।
एक साल जी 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 खा, खार के ब्यांत की कट्टी है और एम उनतीस की ये बच्ची है।
आने वाले टाइम का ये भी एक बहुत ही शानदार पशुधन आपके पास में तैयार खड़ा है जी, क्योंकि आगे भी ऐसी ही मेहनत करेंगे।
जी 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 बिल्कुल, हाँ हंड्रेड परसेंट पूरे जी जान से इसको तैयार कर भी रहे हैं और करेंगे भी आगे।
तो बहुत बढ़िया पशुधन ने अपना पवन भाई ने तैयार कर रखा है। और भाई देखिए संदीप भाई साहब, डॉक्टर साहब भी पूरी नॉलेज है दोनों भाइयों को, अगर दवाई की बात हो, सीमन की बात हो, एक अच्छा पशुधन है, क्योंकि अपने एरिया का नाम है अच्छा पशु रखने का, तो उसमें एक कड़ी जोड़ी है कि हम भी एक अच्छा ही पशु रखेंगे। तो बहुत बढ़िया आज शानदार झोटी देखने को मिली है अपना भाई साहब के पास में।
एक चीज़
तो भाई संदीप भाई का ही बार बार स्वागत है। अपना एआई का काम करते हैं इस क्षेत्र में, दो बातें इनसे भी जानते हैं। राम राम भाई साहब।
राम राम भाई।
और ठीक हो जी भाई साहब?
जमा बढ़िया भाई।
तो अपना ज़्यादातर जो सीमन यूज करते हो आप, एआई का काम करते हो अपने एरिया में, कौन सा सीमन को आप प्राथमिकता देते हो?
हम्म। भाई एच एल डी वी का सीमन लगाया कर।
थोड़ा तेज बोलिए।
एच एल डी वी का सीमन।
अच्छा जी, एच एल डी बी के सीमन जो है वो ज़्यादातर आप कैसे रिजल्ट आते हैं जी?
बढ़िया रिजल्ट आते हैं भाई, बढ़िया बच्चा दे।
भाई रिजल्ट की तो कहने की बात नहीं, क्योंकि अपने इस एरिया का एक अलग नाम है। अगर मुर्रा नस्ल की हम बात करें तो एक अलग ही पहचान है। तो एच एल डी बी के सबसे ज़्यादा जो रिजल्ट आते हैं वो अपना वो यूज़ करते हैं आप सीमन जी।
हाँ, जिसकी लैक्टेशन अच्छी हो, चार हज़ार से प्लस लैक्टेशन का बुल अच्छा बच्चा और अच्छा वो देगा दूध का।
अच्छा जी, हाँ, कितने लीटर तक दूध दे देते हैं जी भाई साहब?
चार हज़ार लीटर की अगर प्लस के अपन सिम सीमन यूज करते हैं तो बीस प्लस की कटड़ी आएगी।
अच्छा जी, 20 प्लस की कटड़ी आएगी। भाई साहब ने ये जो जानकारी दी है, तो भाई अपने इस क्षेत्र में कभी भी आपको मन रखवाना है तो आप संदीप भाई से भी संपर्क कर सकते हैं। भाई साहब अपना फोन नंबर क्या है?
चौरानवे छः सौ बासठ सैंतालीस एक सौ सैंतीस।
चौरानवे छः सौ बासठ सैंतालीस एक सौ सैंतीस भाई साहब का फोन नंबर है। भाई किसी भी समय आप कॉल करें, लगातार भाई कार्य में अपना सक्रिय रहते हैं भाई साहब अपने इस क्षेत्र में। जब भी आपको ज़रूरत हो आप संदीप भाई साहब से इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो भाई बहुत बढ़िया बढ़िया इस वीडियो में अपना पवन भाई ने अपने विचार साझा किए, बढ़िया जानकारी दी है आपको। और ऐसे ही हर रोज़ एक अच्छे पशु की जानकारी आपको पशुपालन विकास मंच यूट्यूब चैनल देता रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद सभी दर्शक साथियों का। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।